नमस्कार साथियों, आज हम बात कर लेते हैं भाई oman. जी हाँ साथियों, अब oman के लिए भी फ़्लाइटें इंडिया से आ रही हैं, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, लेकिन क्या इंडिया से oman के लिए फ़्लाइटें जा रही हैं वो इंपॉर्टेंट है। जी हाँ साथियों, तो हम आपको पूरा शेड्यूल बता देंगे इस साल का। अगले नेक्स्ट मंथ में नवंबर तक में जितनी भी फ्लाइटें हैं भाई oman के लिए बहुत ज़्यादा फ्लाइटें हैं इंडिया से oman के लिए। जी हाँ, तो मुझे नहीं लगता कोई आदमी बच पाएगा, तो आपको शेड्यूल में बता दूंगा। वंदे भारत मिशन सिक्स के तहत जो फ्लाइटें चल रही हैं, इंडियन एम्बेसी oman ने जो ट्वीट किया है उसके हिसाब से मैं पूरी फ्लाइटों का शेड्यूल बता दूंगा। हालांकि इसमें फेरबदल हो सकता है समय के अनुसार। मान लीजिए दिल्ली से फ़्लाइटें पाँच दिन बाद में, उसमें अगर फ़्लाइटें पूरी बुक नहीं हुई या फिर और भी कुछ रीज़न हो जाता है, कुछ कुछ भी, तो फ़्लाइट कैंसिल हो सकती है। बाकी मैं एक मोटा मोटा आपको आइडिया दे दूंगा कि भाई कौन सी डेट को कहां से फ़्लाइट oman के लिए जा रही है इंडिया से, ताकि आपको नॉलेज रहे, उस हिसाब से आप अपना टिकट बुक करवा सकते हैं। तो चलिए आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं, पूरा चार्ट में बता दूंगा कौन सी डेट को कहां से इंडिया से oman कहां के लिए फ़्लाइट जाएगी, पूरी डिटेल से बात करेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें, फेसबुक पेज वाले भाई पेज को फॉलो करके रखें ताकि गल्फ कंट्री से रिलेटेड सही इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं, स्क्रीन पे देखते रहिए। सबसे पहले बात कर लेते हैं भाई फ्लाइट बुकिंग फॉर बुकिंग चालू है इंडिया टू oman के लिए। जी हाँ साथियों, इंडिया एक्सप्रेस की शायद ये फ्लाइटों का शेड्यूल इसमें रहेगा, बाकी स्पाइस जेट का भी उसमें हो सकता है। इसमें आप देख सकते हैं, बता दूं मैं, दिल्ली से फ्लाइट है muscat के लिए। जी हाँ, अक्टूबर में चौबीस अक्टूबर, सत्ताईस अक्टूबर और इकतीस अक्टूबर। जी हाँ, तो ये महीना तो ये मान सकते हैं गया। आगे हम बात कर लेते हैं नवंबर में। नवंबर में कौन सी डेट की फ़्लाइट है दिल्ली से muscat के लिए, सुन लीजिए, तीन नवंबर, सात नवंबर, दस, चौदह, सत्रह, इक्कीस और चौबीस, अट्ठाईस अक्टूबर। जी हाँ साथियों, दिल्ली से muscat के लिए इन डेट की फ़्लाइटें रहेगी नवंबर में, आप स्क्रीन पे गौर से देख सकते हैं। फिर आगे बात करें लखनऊ यूपी से muscat के लिए फ़्लाइटें अक्टूबर में बात करें महीने में, तो चौबीस अक्टूबर गया, पच्चीस अक्टूबर की फ़्लाइट गई, तीस अक्टूबर की फ़्लाइट है लखनऊ से muscat के लिए। जी हाँ, अब आगे बात कर लेते हैं नवंबर में। जी, लखनऊ से muscat के लिए नवंबर में फ़्लाइट सुन लीजिए, एक नवंबर, छः नवंबर, आठ नवंबर, तेरह नवंबर, पंद्रह, बीस, बाईस, सत्ताईस और उनतीस नवंबर। जी हाँ, यूपी लखनऊ से muscat के लिए इन डेट की फ़्लाइट रहेगी, आप टिकट बुक कर सकते हैं oman जाने वाले। आगे बात कर लेते हैं भाई, जयपुर से भी फ़्लाइट है यार, अच्छी बात यह है जयपुर से muscat के लिए फ़्लाइट है इकतीस अक्टूबर की। जी हाँ, जो आने वाली है एक दो तीन दिन के अंदर, इसमें भी फ़्लाइट है, आप टिकट बुक कर सकते हैं। बाकी नवंबर में अगर बात करें जयपुर से muscat के लिए, सात नवंबर की फ़्लाइट है, चौदह नवंबर की फ़्लाइट है, इक्कीस नवंबर की है और अट्ठाईस नवंबर की, यानी चार फ़्लाइटें नवंबर में हैं जो जयपुर से muscat जाएगी, तो भाई आप टिकट बुक कर सकते हैं। आगे हम बात कर लेते हैं बॉम्बे से muscat के लिए फ़्लाइट है। जी हाँ साथियों, बॉम्बे से muscat के लिए अगर अक्टूबर की बात करें, चौबीस अक्टूबर गई, पच्चीस अक्टूबर फ्लाइट गई, उनतीस अक्टूबर की फ़्लाइट है। जी हाँ, ये अक्टूबर में है बॉम्बे से muscat के लिए। अब बॉम्बे से muscat के लिए नवंबर महीने की बात करें दो हज़ार बीस में, दो नवंबर, पाँच नवंबर, नौ नवंबर, बारह, सोलह, उन्नीस, तेईस, छब्बीस और तीस। जी हाँ, इन डेट में फ़्लाइटें हैं नवंबर महीने में बॉम्बे से muscat जाने वाले भाई बॉम्बे से फ़्लाइट बुक कर सकते हो। अब आगे हम बात करें कोची, कोची से muscat जाने वाली अगर अक्टूबर के महीने की बात करें, तेईस अक्टूबर फ्लाइट गई, पच्चीस अक्टूबर फ्लाइट गई, तीस अक्टूबर की फ़्लाइट है कोची से muscat के लिए अक्टूबर में, तो आप टिकट बुक करके इसमें जा सकते हैं। आगे हम बात कर लेते हैं कोची से, जी हाँ, कोची से नवंबर महीने में muscat के लिए फ़्लाइटें हैं एक नवंबर, छः नवंबर, आठ नवंबर, तेरह नवंबर, पंद्रह, बीस, बाईस, सत्ताईस और उनतीस नवंबर। जी हाँ साथियों, और सात आठ दस फ्लाइटों का शेड्यूल है कोची से muscat के लिए। आगे हम बात कर लेते हैं कोची कोड़े मस्क से muscat के लिए फ़्लाइट, कोची कोड़े से muscat के लिए नवंबर में, अक्टूबर में हम बात कर लेते हैं। तेईस अक्टूबर फ्लाइट गई, छब्बीस अक्टूबर फ्लाइट गई, उनतीस अक्टूबर की फ़्लाइट है कोची कोड़े से muscat के लिए, तो आप इस फ्लाइट में जा सकते हैं। अगर कोची कोड़े से muscat के लिए नवंबर फ्लाइट की बात करें नवंबर महीने में, तो दो नवंबर, पाँच नवंबर, नौ नवंबर, बारह, सोलह, उन्नीस, तेईस, छब्बीस और तीस नवंबर। जी हाँ साथियों, आठ दस फ्लाइटों का शेड्यूल है कोची कोड़े से muscat के लिए नवंबर महीने में। त्रिवेंद्रम से बात करें भाई साथियों, त्रिवेंद्रम से muscat के लिए फ़्लाइट है, बता दूं oman के लिए बाईस नवंबर, बाईस अक्टूबर फ्लाइट गई, अट्ठाईस अक्टूबर फ्लाइट जाने वाली है और एक इकतीस अक्टूबर फ्लाइट जाएगी। जी हाँ, ये तीन फ्लाइटों का शेड्यूल त्रिवेंद्रम से muscat के लिए है। अगर हम बात करें नवंबर महीने में त्रिवेंद्रम से muscat के लिए फ़्लाइट, तो चार नव चार नवंबर, सात नवंबर, ग्यारह नवंबर, चौदह, अठारह, इक्कीस, पच्चीस और अट्ठाईस नवंबर को ये फ़्लाइटों का शेड्यूल रहेगा त्रिवेंद्रम से muscat के लिए फ़्लाइटों का नवंबर के महीने में। अब कन्नूर से बात कर लेते हैं, मैं कन्नूर से muscat के लिए फ़्लाइटों का शेड्यूल है चौबीस अक्टूबर फ्लाइट गई, पच्चीस अक्टूबर फ्लाइट गई, तीस अक्टूबर की फ़्लाइट है, जाने वाले जा सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कन्नूर से muscat के लिए नवंबर महीने की फ़्लाइट। जी हाँ, एक नवंबर, छः नवंबर, आठ नवंबर, तेरह, पंद्रह, बीस, बाईस, सत्ताईस और उनतीस नवंबर की फ़्लाइटों का शेड्यूल रहेगा। कन्नूर से muscat जाने वाले फ़्लाइट बुक कर सकते हैं। मंगलुरु से muscat के लिए फ़्लाइट, जी हाँ, अक्टूबर में बात करें बाईस अक्टूबर फ्लाइट गई, चौबीस अक्टूबर गई, उनतीस अक्टूबर की फ़्लाइट है और इकतीस अक्टूबर की फ़्लाइट है। मंगलुरु से muscat जाने वाले जा सकते हैं। इसमें बात कर लेते हैं भाई नवंबर महीने में मंगलुरु से फ्लाइट है muscat के लिए पाँच नवंबर, सात नवंबर, बारह नवंबर, चौदह, उन्नीस, इक्कीस, छब्बीस और अट्ठाईस नवंबर को फ़्लाइटों का शेड्यूल रहेगा। जी हाँ, ये फ़्लाइटों का शेड्यूल। चेन्नई से भाई फ़्लाइट है muscat के लिए तेईस फ्लाइट गई अक्टूबर, छब्बीस अक्टूबर गई, उनतीस अक्टूबर की फ़्लाइट है। जी हाँ, चेन्नई से muscat के लिए।
नवंबर की बात कर लें, चेन्नई से muscat के लिए दो नवंबर, पाँच नवंबर, नौ नवंबर, बारह, सोलह, उन्नीस, तेईस, छब्बीस, तीस नवंबर तक की फ़्लाइटों का शेड्यूल रहेगा पूरे महीने में। जी हाँ, तिरची से फ़्लाइट है muscat के लिए जो इक्कीस अक्टूबर, पच्चीस अक्टूबर और अट्ठाईस अक्टूबर जा चुकी हैं दो फ़्लाइटें। आगे नवंबर में अगर तिरची से muscat की बात करें तो एक, चार, आठ, ग्यारह, पंद्रह, अठारह, बाईस, पच्चीस, उनतीस नवंबर तक की फ़्लाइटें हैं तिरची से muscat. हैदराबाद muscat से फ़्लाइटें हैं भाई बाईस, पच्चीस, उनतीस अक्टूबर में ये फ़्लाइटें जाने वाली हैं, दो गई। आगे हैदराबाद से नवंबर की बात करें एक, पाँच, आठ, बारह, उन्नीस, बाईस, छब्बीस, उनतीस। जी हाँ, ये नवंबर की फ़्लाइटें हैं हैदराबाद से muscat के लिए। कोची से सलाला के लिए फ़्लाइट है, बाईस तारीख को फ़्लाइट गई अक्टूबर, उनतीस अक्टूबर की फ़्लाइट जाने वाली हैं। और नवंबर में बात करें पाँच, बारह, उन्नीस, छब्बीस नवंबर की फ़्लाइटें जाएगी कोची से सलाला के लिए। त्रिवेंद्रम से सलाला की बात करें तो चौबीस तारीख की फ़्लाइट अक्टूबर की थी गई, इकतीस अक्टूबर की फ़्लाइट है। और त्रिवेंद्रम से सलाला नवंबर महीने में फ़्लाइट जाने वाली सात, चौदह, इक्कीस और अट्ठाईस। जी हाँ, ये फ़्लाइटों का शेड्यूल मैंने आपको बता दिया oman से रिलेटेड। जी हाँ साथियों, oman से यहाँ से फ़्लाइटें oman जाने वाली हैं तो शेड्यूल मैंने आपको बता दिया है। अब उधर से तो फ़्लाइटें आ रही हैं, वंदे भारत सिक्स के तहत ये फ़्लाइटें चल रही हैं। आपको ध्यान रखने की बातें हैं, वंदे भारत सिक्स के तहत ये फ़्लाइटें, अलग से कोई ऑपरेट फ़्लाइटों का नहीं चल रहा है। बाकी आपको ये सिर्फ एक शेड्यूल बताया, इंडियन एम्बेसी oman की तरफ से शेड्यूल बताया गया है। इसमें हो सकता है आने वाले टाइम में या कुछ फेरबदल हो जाए, सरकार की कुछ गाइडलाइन चेंज हो जाए या कोरोना के आंकड़े बढ़ जाए वगैरह वगैरह, कुछ भी इसमें हो सकता है। बाकी आपको फाइनल जब आप जाओगे तो आपको कंफर्मेशन करनी है। ये जस्ट एक आइडिया है, आपको अंदाज़ा लग जाए भाई इस महीने की इतनी इतनी तारीख को फ्लाइटें हो सकती हैं। बाकी भाई जो आप जाने वाले हैं तो आप अपने स्तर पर भी ट्राई करोगे। बाकी आप जहाँ से आप टिकट बुक करते हो वो भी, उनको भी आजकल गाइडलाइन एयरलाइन की तरफ से पूरी दी जाती है कि भाई आप इस, इस तरह से ये फ़्लाइट आप बुक कर सकते हैं। तो आपको मुझे आपको समझ में आ गया होगा, जिनके वीज़ा वैलिड हैं वही जा पाएंगे, अभी और कोई नहीं जा सकता। oman से रिलेटेड और भी कोई जानकारी आएगी तो मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूंगा। मेरे हिसाब से ये जानकारी आपको अच्छी लगी, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के रखें ताकि गल्फ कंट्री से रिलेटेड सही इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।